बेगूसराय जिला पदाधिकारी तुषार सिंगला कई अधिकारियों के साथ पहुंचे बछवारा कार्यालय पहुंचकर लिया जायजा, स्थानीय लोगों से मिलकर किया बातचीत। विदित हो कि वर्तमान समय में अधिकारी और आम लोगों का जो संबंध होता है वह सम्यक होता है, सरस होता है, मधुर होता है और दोनों के बीच के जो आपसी व्यवस्थाएं होती है जिसके अनुरूप सरकार तमाम योजनाओं को चलाती है, लोगों को लाभ मिलता है और अधिकारी उसका नेतृत्व करते हैं। इन चीज़ों का जायजा लेने बेगूसराय के जिला पदाधिकारी तुषार सिंगला पहुंचे बछवारा। इस अवसर पर उनके साथ कई पदाधिकारी थे। हालांकि वो पहले प्रखंड मुख्यालय पहुंचकर वहां का जायजा लिया और उसके बाद बैठक आयोजित की, लोगों के जन समस्याओं को जाना। हालांकि इस जन समस्या के दौरान सबसे अधिक आक्रोशित बाढ़ प्रभावित लोग दिखे। इन लोगों ने कहा कि एक तो हम लोगों का जीवन यापन जो है, जनजीवन अस्त व्यस्त रहता है, क्योंकि बाढ़ के प्रकोप के कारण हम लोग छः महीने तक प्रभावित रहते हैं। हालांकि जिला पदाधिकारी सोमवार को दिन के 11 बजे बछवारा पहुंचे और यहां पहुंचने के बाद आहिस्ता आहिस्ता करके एक एक करके तमाम लोगों से बातचीत किया। इस अवसर पर लोगों का सबसे बड़ा आरोप था कि वो लोग जो बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में रह रहे हैं या जिनका घर बाढ़ में डूबा, उनमें कई ऐसे लोग हैं जिन्हें उचित जो आर्थिक लाभ दिया जा रहा है, सरकार के द्वारा जो व्यवस्था की गई है, वह नहीं मिल रहा है। और इसके अलग कुछ लोग ऐसे हैं जो जिनका घर उस क्षेत्र में है भी नहीं और उन्होंने उस लाभ की राशि को उठा लिया। इसके विपरीत कई लोग ऐसे हैं कि एक ही घर के कई लोगों को वह राशि मिल गया है और कई लोग वंचित रह गए हैं। हालांकि इसको लेकर लोग काफ़ी आक्रोशित दिखे, जिसके बाद चतुराई दिखाते हुए जिला पदाधिकारी ने तेघड़ा अनुमंडल पदाधिकारी राकेश कुमार को मौखिक यह आदेश दिया है कि वो लोग शुद्धि पत्र तैयार करें और जो पीड़ित हैं उन्हें यथोचित कार्यवाही करते हुए उक्त जो लाभ की राशि सरकार के द्वारा द्वारा निर्देशित किया गया है, जो आवंटित करना है, वह दिया जाए। हालांकि इस अवसर पर प्रतिनिधियों से भी उन्होंने बात की और आम लोगों से जिला पदाधिकारी ने सीधा संबंध स्थापित किया, क्योंकि कई मर्तबा यह होता है कि अधिकारी के पास जाने के बाद भी आवेदक पीड़ित लोग दूर रह जाते हैं। ऐसा नहीं हुआ और जिला पदाधिकारी के इस कार्यक्रम में लोगों ने अपनी समस्याओं को खुलकर रखा।